हेलो फ्रेंड्स, मैं Sushma Kuhad, welcome to my channel. Friends, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही सुंदर और बहुत ही आसान डिज़ाइन लेकर आई हूँ। आज मैं आपको डिज़ाइन बनाना सिखाऊँगी कि ये डिज़ाइन कैसे बनाया गया है। इस डिज़ाइन को आप जेंट्स sweater, बच्चों के sweater, ladies cardigan, jacket, girls top, frock, kurti, cap किसी भी प्रोजेक्ट पर अप्लाई कर सकती हैं। सभी प्रोजेक्ट पर ये डिज़ाइन बहुत ही सुंदर लगता है। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए आपको 10 के मल्टीपल फंदे लेकर चार फंदे एक्स्ट्रा लेने होंगे, तो ये डिज़ाइन आपके किसी भी प्रोजेक्ट पर इस तरह से एडजस्ट हो जाएगा। 10 के मल्टीपल देखिए, आप इसमें 10 फंदे गिन लीजिए, फिर से 10, फिर से 10, फिर से 10, बार बार 10-10 फंदे गिनते जाइए और लास्ट में आपके चार फंदे होने चाहिए। ये डिज़ाइन सीधी साइड से शुरू होता है और 10 सिलाइयों में कंप्लीट हो जाता है। बॉर्डर के बाद अगर किसी प्रोजेक्ट पर आपको फंदे बढ़ाने हों तो आप इसमें उल्टी साइड से फंदे बढ़ा लीजिए, सीधी साइड से ये डिज़ाइन शुरू हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं कि ये डिज़ाइन कैसे बनाया गया है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस डिज़ाइन को बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिए हैं चौबीस फंदे, दस के मल्टीपल करके और इसमें चार फंदे एक्स्ट्रा। फंदे डालने के बाद एक सिलाई सीधी साइड से और एक सिलाई उल्टी साइड से इसमें मैंने उल्टी बनाई है। अब यहाँ से डिज़ाइन की पहली सिलाई है और सीधी साइड से, तो आप अपने प्रोजेक्ट के अनुसार कोई भी बॉर्डर बनाइए और बॉर्डर के बाद आप सीधी साइड से इस डिज़ाइन को शुरू कीजिए। और जो आप सिलाई लेंगे वो अपनी ऊन के अनुसार आप ले लीजिएगा, क्योंकि सिलाई हम ऊन के अनुसार लेते हैं, डिज़ाइन के अनुसार नहीं लेते हैं। जैसी भी आपकी ऊन हो वैसे आप सिलाई यूज कीजिए। तो देखिए पहली सिलाई है और सीधी साइड है। पहला फंदा इसका एज स्टिच है, इसे आप उतारिए या उल्टा बनाइए, ये आपकी अपनी मर्जी है। देखिए एक और ये दो फंदे उल्टे, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा ये सीधा बनाएँगे। अब धागा अपनी तरफ और आठ फंदे उल्टे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ फंदे उल्टे बनाने के बाद धागा पीछे करेंगे और एक फंदा ये सीधा। तो देखिए स्टार्टिंग के दो फंदे छोड़कर एक सीधा, आठ उल्टे और एक सीधा, ये हमने दस फंदे का डिजाइन बनाया है। इसी को आप बार-बार रिपीट करते जाइए। तो देखिए दोबारा डिजाइन को बना रहे हैं, धागा पीछे ही रहे, एक सीधा, तो यहाँ इकट्ठे आपके दो सीधे आ जाएँगे, एक इधर वाले डिजाइन का और एक नेक्स्ट वाले डिजाइन का। धागा अपनी तरफ करेंगे और आठ फंदे उल्टे, एक दो तीन चार पाँच छः सात और ये आठ।
अब आप अपना धागा पीछे कर लीजिए और एक फंदा सीधा बनाइए। जितने भी फंदे हों, यही दस दस फंदे का डिज़ाइन बार बार बनाते जाना है। बीच बीच में आपके दो दो इकट्ठे फंदे सीधे आएँगे, एक इधर वाले डिज़ाइन का हो जाएगा और एक नेक्स्ट वाले डिज़ाइन का। और लास्ट में आपके बचेंगे दो फंदे, इनको आप उल्टा ही बना लीजिए। तो पहली सिलाई हमारे डिज़ाइन की कंप्लीट हो गई, दूसरी सिलाई है और उल्टी साइड। धागा अपनी तरफ़ कीजिए और सिलाई को उल्टा उल्टा बुनकर कंप्लीट कर दीजिए। इस डिज़ाइन में उल्टी साइड की सभी सिलाइयाँ बिल्कुल उल्टी बुनी जाएँगी। तो इस दूसरी सिलाई को मैं कंप्लीट कर देती हूँ। तो ये देखिए, दूसरी सिलाई को मैंने कंप्लीट कर लिया। अब आ जाइए इसकी तीसरी सिलाई और सीधी साइड पर। तीसरी सिलाई पर देखिए, पहले फंदे को उतारिए या बनाइए। एक और ये दो फंदे मैंने उल्टे बनाए। अब हम धागा पीछे करेंगे और यहाँ इन दो फंदों को हम ट्विस्ट करेंगे, ये सीधा और ये उल्टा। तो सीधे वाले को छोड़कर बैक साइड से उल्टे फंदे में सिलाई डालेंगे, इसे उतार कर फ्रंट वाली सिलाई पर ले लेंगे और इसको हम ऐसे पीछे ले आएँगे और इन दोनों फंदों को अब हम सीधा बना देंगे। फिर धागा अपनी तरफ़ करेंगे और छह फंदे उल्टे बनाएँगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। अब देखिए ये उल्टा और ये सीधा, इनको ट्विस्ट करना है तो धागा पीछे कीजिए, उल्टे फंदे को छोड़ेंगे और सीधे वाले में आगे से सिलाई डालेंगे और इसको सीधा बुन देंगे। फिर इस फंदे में ऐसे सिलाई लेंगे, इसको भी सीधा बुनकर दोनों को एक साथ उतार देंगे। अब ये सीधा और ये उल्टा है, नेक्स्ट वाला डिजाइन हमारा शुरू हो रहा है। इसको हम देखिए ये जो डिजाइन हमारा बन गया, यही डिजाइन बार बार बनेगा। तो इस सीधे को छोड़कर इस उल्टे वाले में पीछे की साइड से सिलाई डाल लेंगे और इसको उतार के हम यहाँ डाल देंगे। अब ये जो फंदा है इसको यहाँ ले आएँगे और इन दोनों फंदों को अब हम सीधा बुन देंगे। फिर धागा अपनी तरफ कर लेंगे और छह फंदे हम उल्टे बुनेंगे। जितना डिजाइन देखने में सुंदर है उतना ही बनाने में बहुत आसान है। न्यू बिगिनर्स भी आसानी से बना लेंगे। तो देखिए छह फंदे उल्टे बनाए। अब ये एक उल्टा और एक सीधा, इनको हम ट्विस्ट करेंगे। तो इस उल्टे को छोड़ेंगे, धागे को पहले पीछे ले जाएँगे और इस सीधे वाले में आगे से सिलाई डाल लेंगे। पहले इसको बुन लेंगे, फिर ये जो उल्टा है बाद में इसको बुनेंगे और दोनों को एक साथ उतार देंगे। लास्ट के दो फंदे आएँगे, इनको आप उल्टा बुन लीजिए। तो तीन सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। चौथी सिलाई है और उल्टी साइड है, इसे आप उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर दीजिए।
तो ये देखिए, चार सिलाइयाँ कंप्लीट हुई, पांचवी सिलाई सीधी साइड पर। पहले फंदे को उतारिए या बनाइए एक और ये दो फंदे उल्टे, धागा पीछे। अब देखिए ये एक फंदा यहाँ पर आपका सीधा आएगा। अब ये सीधा और ये उल्टा, इनको हम ट्विस्ट करेंगे तो इसे छोड़ दीजिए और बैक साइड से इस सेकंड फंदे में सिलाई डालकर इसको उतार के हम फ्रंट वाली सिलाई पर ले लेंगे और इसको पीछे से हम यहाँ आगे ले आएँगे। फिर इन दोनों फंदों को सीधा बुनेंगे। धागा अपनी तरफ़ करके चार उल्टे, एक, दो, तीन और ये चार। अब देखिए ये उल्टा और ये सीधा, धागा पीछे करेंगे। आप ऐसे भी ट्विस्ट कर सकते इसको छोड़कर इसमें सिलाई डालिए, इसको उतार कर पीछे वाली सिलाई पर और इसको पलट के आगे। ये दूसरा तरीका है यहाँ ट्विस्ट करने का। फिर इन दोनों फंदों को आप सीधा बनाइए। फिर यहाँ बीच में आपके दो फंदे और सीधे आएँगे, एक और ये दो। अब ये सीधा और ये उल्टा, इनको हमें ट्विस्ट करना है। तो सीधे वाले को छोड़िए, उल्टे वाले में पीछे की साइड से सिलाई डालकर इसको उतार कर यहाँ ले लेंगे और इसको बैक साइड से हम आगे कर देंगे। फिर इन दोनों फंदों को सीधा बुनेंगे, धागा अपनी तरफ़ ले आएँगे और चार फंदे हम यहाँ पर उल्टे बुन देंगे। फिर धागे को पीछे कर लेंगे, ये उल्टा और ये सीधा। सीधे वाले में हम पहले आगे से सिलाई डालकर इसको बुन लेंगे, फिर ऐसे इसमें सिलाई लेंगे, इसको भी बुनेंगे और उतार देंगे। फिर ये एक फंदा सीधा। अब लास्ट के जो दो हैं ये आपके उल्टे आएँगे। तो पांच सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। छठी सिलाई है और इसकी उल्टी साइड है, इसे आप उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर दीजिए। तो ये देखिए छह सिलाइयाँ हमारी कंप्लीट हो गई। अब हमारी सातवीं सिलाई और सीधी साइड पर पहले वाले दो फंदे मैं उल्टे बनाऊंगी, फिर धागा पीछे, ये देखिए एक और ये दो फंदे सीधे। अब ये जो फंदा है और ये, इन दो को हम ट्विस्ट करेंगे तो इसे छोड़ देंगे, बैक साइड से उल्टे वाले फंदे में सिलाई डालेंगे, सीधे को उतार कर आगे कर देंगे और उल्टे को हम पीछे वाली साइड ले आएंगे। फिर इन दोनों फंदों को हम सीधा बुनेंगे, धागा अपनी तरफ करके दो फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे। अब ये उल्टा और ये सीधा, इन दोनों को हमें ट्विस्ट करना, तो इसे छोड़ देंगे, आगे की साइड से सिलाई डाल लेंगे और इसको सीधा बुनेंगे, फिर इसको ऐसे लेंगे और इसको भी हम सीधा बुनकर उतार देंगे। फिर ये देखिए बीच में हमारे चार फंदे और सीधे आएंगे, एक, दो, तीन और ये चार। अब ये वाला फंदा और ये, इनको हमें ट्विस्ट करना, तो इसे छोड़ देंगे, बैक साइड से नेक्स्ट वाले फंदे में सिलाई डालेंगे, इसको उतार कर यहाँ ले आएंगे और इसको पीछे से इधर डाल देंगे। फिर ये दोनों फंदे हम सीधे बुन लेंगे।
अब धागा अपनी तरफ करेंगे और दो फंदे उल्टे, धागा पीछे की तरफ ले जाएंगे, ये उल्टा और ये सीधा, इन दोनों को हमें ट्विस्ट करना है। ये देखिए ऐसे इसको छोड़कर आगे की साइड से सिलाई डालेंगे, इस फंदे को सीधा बुना, फिर इसमें सिलाई डालकर इसको सीधा बुना और दोनों को उतार दिया। अब ये दो फंदे सीधे और लास्ट के दो फंदे हमारे उल्टे आएंगे। तो ये हमारी सातवीं सिलाई कंप्लीट हो गई। आठवीं सिलाई को आप उल्टा उल्टा बुन दीजिए। तो ये देख लीजिए आठवीं सिलाई को मैंने उल्टा बुन लिया। अब आ जाइए इसकी नौवीं सिलाई और सीधी साइड पर। नौवीं सिलाई पर देखिए पहले फंदे को उतारिए या उल्टा बनाइए। मैं ये स्टार्टिंग के दो फंदे उल्टे बना लेती हूँ, फिर धागा पीछे। अब देखिए एक, दो और ये तीन फंदे हमने सीधे बनाए। अब ये सीधा और ये उल्टा, इनको हम ट्विस्ट करेंगे तो इसे छोड़ देंगे, बैक साइड से इस फंदे को लेंगे, इसको उतार कर आगे कर देंगे और इसको हम पीछे डालेंगे। फिर दोनों फंदों को हम सीधा बुनेंगे। अब ये उल्टा और ये सीधा, इनको भी ट्विस्ट करना तो इसे छोड़ देंगे, आगे की साइड से सीधे फंदे में सिलाई डालेंगे, इसको सीधा बुनेंगे, फिर इसमें ऐसे सिलाई लेंगे, इसको भी सीधा बुनेंगे और उतार देंगे। अब बीच में हमारे छह फंदे सीधे आएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। अब ये वाला और ये वाला, इन फंदों को ट्विस्ट करना तो इसे छोड़िए, बैक साइड से सेकंड फंदे में सिलाई डालिए, इसको उतार के यहाँ डाल देंगे और इसको पीछे से बीच में ले आएंगे। फिर इन दोनों फंदों को हम सीधा बुन देंगे। अब देखिए ये उल्टा और ये सीधा, तो उल्टे को छोड़कर सीधे में आगे की साइड से सिलाई डालेंगे और इसको हम सीधा बुनेंगे। फिर इस फंदे में ऐसे सिलाई डालेंगे, इसको भी सीधा बुनेंगे और उतार देंगे। बीच बीच में तो आपके छः छः फंदे सीधे आते जाएंगे और लास्ट में आपके तीन आएंगे, एक, दो और ये तीन फंदे सीधे और लास्ट वाले दो उल्टे। तो ये हमारी नौवीं सिलाई कंप्लीट हो गई। दसवीं सिलाई को आप उल्टा बुन लीजिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, दस सिलाइयों में हमारा ये डिजाइन ओवर हो गया है। इन्हीं दस दस सिलाइयों को हमें बार बार रिपीट करते जाना है। तो नेक्स्ट बार की मैं आपको एक बार फिर से स्टार्टिंग करके दिखा देती हूँ ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो। देखिए पहला फंदा उतारिए या उल्टा बनाइए, ये नेक्स्ट बार की स्टार्टिंग हो रही है। सेकंड फंदे को भी हम उल्टा बुनेंगे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, आठ फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और ये आठ, धागा पीछे, एक फंदा सीधा। तो स्टार्टिंग के दो फंदे छोड़कर एक सीधा, आठ उल्टे, एक सीधा, हमारा डिजाइन दोबारा स्टार्ट हो गया। फिर दोबारा डिजाइन देखिए, एक फंदा ये सीधा, यानी बीच में आपके वही दो फंदे इकट्ठे सीधे आ गए हैं। धागा अपनी तरफ करके आठ उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और ये आठ, धागा पीछे, एक फंदा सीधा। बस यही दस दस फंदे का डिजाइन बार बार रिपीट करना होता है और लास्ट में दो फंदे उल्टे आ जाते हैं। उल्टी साइड से सभी सिलाइयाँ उल्टी ही बन रही। तो इन्हीं दस दस सिलाइयों को आप बार बार रिपीट करते जाइए और अपना इस तरह से बहुत ही शानदार सा ये डिज़ाइन बना लीजिए। फ्रेंड्स, अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आया हो, मेरा बताने का तरीका पसंद आया हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स ग्रुप में इसे शेयर कीजिए। और अगर आप चैनल पर न्यू जुड़े हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का ऑल पर प्रेस कीजिए ताकि आने वाली सभी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके और आप मेरे चैनल के सारे वीडियो सबसे पहले देख सकें। Thank you.